हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल वीडी फार्मिंग में। आज का हमारा वीडियो है मक्के की फ़सल के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक पहली चीज़ हम आपको बता दें, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा वीडियो है मक्के की फ़सल की पूरी जानकारी कि किस तरह से उसकी पैदावार करनी चाहिए, किस तरह से हम उसके उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, वैज्ञानिक तरीके से खेती करके हम किस तरह उसको उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। सबसे पहली चीज़ हम मक्के की बुआई का समय देख लेते हैं। बुआई का समय क्या होता है? मक्के की फ़सल एक तरह सामान्यतः रबी की फ़सल है, तो बुआई का समय जून जुलाई के आसपास होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद हम करते हैं कि उपयुक्त जलवायु, मक्के की फ़सल के लिए उपयुक्त जलवायु कौन सी होती है? तो उपयुक्त जलवायु के लिए हम अब वैसे मक्के की फ़सल गर्म ऋतु की जलवायु है, तो जब उसकी बुआई करें तो तापमान अधिक होना चाहिए। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ने के बाद हम देखेंगे कौन सी ऐसी भूमि है जिसमें मक्के की फ़सल अधिक पैदावार देती है। तो सबसे पहली चीज़, हर मिट्टी में उसको उगाया जा सकता है, लेकिन दोमट मिट्टी और भारी मिट्टी होनी चाहिए जिसमें मक्के की फ़सल के लिए मिट्टी उपयुक्त रहती है। अब हम जानते हैं मक्के के साथ साथ कौन सी फ़सलें बो सकते हैं। हम मक्के के साथ साथ मक्के के अंदर सोयाबीन भी बो सकते हैं, उड़द भी बो सकते हैं। बहुत सारी ऐसी छोटी फ़सलें हैं जो मक्के के नीचे की साइड में हम बो सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि मक्के की उन्नत किस्में कौन कौन सी हैं। वैसे तो हर एक क्षेत्र में, हर राज्य में मक्के की फ़सल की उन्नत किस्में मिल जाती है, लेकिन आपको अपने क्षेत्र के हिसाब से जो आपके रिलेटेड दुकानदार है उनके हिसाब से, अपने क्षेत्र के हिसाब से मक्के का चयन करना चाहिए, ठीक है। अब भूमि की तैयारी कैसे करते हैं? सबसे पहली चीज़, हम जब मक्के की फ़सल बोते हैं तो मक्के के खेत को दो तीन बार हकाई करनी चाहिए, अच्छे से हकाई करनी चाहिए, क्योंकि मिट्टी में नमी ज़्यादा से ज़्यादा बनी रहे। अब मक्के की फ़सल को हम बोलते हैं बीज उपचार। बीज उपचार कैसे करते हैं? बीज उपचार के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सबसे पहली चीज़, जब मक्के की फ़सल बोए तो उसको बीज उपचार फफूंदी नाशक आदि से उपचारित करना चाहिए ताकि मिट्टी के में जाने के बाद बीज खराब ना हो। उसके बाद बीजों की दूरी, अगर हम बात करें, अगर हम मक्के की फ़सल बो रहे हैं तो दोनों मक्के की जो लाइनें होती हैं उनमें ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर से पिचहत्तर सेंटीमीटर की दूरी होनी चाहिए। और बीजों के अंतराल देखें तो बीजों के बीच की दूरी ज़्यादा से ज़्यादा बीस से बाईस से सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब आते हैं सिंचाई प्रबंधन। हम सिंचाई प्रबंधन अगर बात करें तो फ़सल की सिंचाई के लिए हमें मक्के की फ़सल को जब बोते हैं तो 10 से 15 दिन के बाद उसमें एक बार सिंचाई होनी चाहिए। जब और उसके बाद जब फ़सल की माजर निकले, मक्के की माजर निकले और भुट्टे में दाने बन रहे हो, उस टाइम पे हमें सिंचाई करनी चाहिए। लगभग चार से पाँच बार मक्के की सिंचाई होनी चाहिए। इस तरह हम अगर देखें तो अगर हम इस तरह के वैज्ञानिक तरीके से हम खेती करते हैं, कैसे भी करते हैं तो हम अगर देसी मक्की की बात करें तो हम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से चालीस से पैंतालीस क्विंटल मक्का उत्पादन कर सकते हैं। उसके बाद साठ से अगर हम संकर किस्म की फ़सल की बात करें तो हम साठ से पैंसठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से उत्पादन कर सकते हैं। तो बताइए भाई लोगों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा एक बार और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो मिलते हैं भाई लोगों अगले वीडियो के साथ अच्छी नई जानकारी के लिए। तब तक के लिए जय सिया राम।